वो बूरे, बीमार, जखमी और कमजोर का शिकार करता है, लेकिन ताखतवार का कभी नहीं हलो फ्रेंड्स, माई टॉक्स के एक और फ्रेस एपिसोड में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं, बॉलिवूड के सुपर स्टार वरन दवन के आने वली फिल्म बेडिया के बारे में ये फिल्म बॉलिवूड की अब तक की सबसे बहतरीन फिल्मों में से एक होगी फिल्म की कहानी एक ऐसे इंसान की है जो किसी श्राप के कारण आदम खोर वैर्वूड की फिल्मों में देखा होगा लेकिन इस बार बॉलिवूड हॉलिवूड को टक कर देने वाला है और इसका जिनमा उठाया डायक्टर अमर कौशिक ने और ये बहुती कमाल के डायक्टर है इन्होंने अब तक इस्त्री और रुही जैसी जबर्दस्थ होरर कॉमेडी फिल्म में बनाई है दोस्तों दीपक डोब्रियल और अभिसिक बैनर जी बॉलिवूड के उन कलागारों में से आते हैं जिनकी फिल्म अगर कोई देख ले तो कोई भी उनका फैन बन सकता है और अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो टैलेंट की कदर करते हैं तो आपको इनकी फिल्म में जरूर देखने चाहिए भेडिया फिल्म में वरुन दवन हमें एक आदम खोर वैर्वूल बन नजर आएंगे और ये फिल्म वरुन दवन के करियर की अब तक की सबसे हट के फिल्म होने वाली है क्योंकि पहली बार वरुन दवन होरर फिल्म में दिखाई देने वाले हैं और फिल्म को अरणाचल परदेश में सूट किया जा रहा है वरुन दवन अपनी हर एक फिल्म में कुछ नहीं अट राई का नहीं कोशिस करते हैं और इस बार वरुन दवन ने कमाल ही कर दिया है और अपनी ऐसे ही हट के फिल्म करने की वैसे वरुन दवन बहुत ही कम टाइम में बॉलिवूट के टॉप एक्टर्स की गिंती में आचुके हैं भेड़े फिल्म में वरुन दवन वैरुन बनके धमाल मचाने वाले हैं और ये किरदार उनकी फिल्मों से बिलकुल अलग होने वाला है जो आप सबको पसंद आने वाला है फिल्म 14 अप्रेल 2022 में रिलीज होगी और अगर आपको भी है वरुन दवन की जवर्दस फिल्म का इंतिजार तो नीचे कमेंट करके जरू बताएं तो दोस्तों वेट कीजिए मैं आपको जल्दी नए अपडेट के साथ मिलूँगा तो अगर आप इंटरस्टेड हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट करके बताएं कि आप कितना वेट करें फिल्म का और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ऐसी डेली वीडियो के लिए